अस्सलाम वालेकुम स्टूडेंट्स, उम्मीद करता हूँ बेटा आप खैरियत से होंगे। आज हम लोग चैप्टर नंबर 11 का बाकायदा आगाज़ करेंगे। चैप्टर नंबर 11 जिसका नाम है हीट एंड thermodynamics. हीट और thermodynamics पहले चैप्टर के नाम को एक्सप्लेन करेंगे कि चैप्टर का नाम क्या है। Thermodynamics में बेटा दो वर्ड्स आते हैं, जिसमें एक वर्ड है थर्मो और सेकंड वर्ड है dynamic. Thermo stand for heat या thermal energy, dynamic means motion, उसको कहते हैं मैकेनिकल एनर्जी। मतलब ऐसा प्रोसेस, ऐसी ब्रांच जिसमें थर्मल एनर्जी मैकेनिकल एनर्जी में और मैकेनिकल एनर्जी थर्मल एनर्जी में कन्वर्ट कर सकते हैं, ऐसे प्रोसेस को आप नाम देते हैं thermodynamics का। इसके एग्जांपल में आएगा हीट इंजन, जिसमें हीट फ्लो होती है हमेशा हाई टेम्परेचर से लो टेम्परेचर की तरफ, और ये कन्वेंशनल मेथड है जिसमें हमेशा हीट हाई से लो की तरफ मूव करती है। इसके ऑपोजिट एक प्रोसेस है रेफ्रिजरेटर, जिसमें हीट आप लो से मूव करवाते हैं हाई की तरफ, लेकिन इस केस में आपको बेटा एक एक्सटर्नल वर्क करना पड़ता है। क्लियर? उसके बाद यहां मैंने जनरल टेम्परेचर और हीट के दरमियान में डिफरेंस क्रिएट किया है कि इनके दरमियान क्या क्या डिफरेंस है। तो टेम्परेचर क्या होता है आप पहले पढ़ चुके हैं कि डिग्री ऑफ हॉटनेस और कोल्डनेस, हॉटनेस और कोल्डनेस की डिग्री को आप टेम्परेचर कहते हैं। हीट क्या होती है? Heat is a form of energy which flow due to difference in temperature. Temperature के फर्क की वजह से जो एनर्जी का बहाव है उसको हीट कहते हैं। कहां से कहां होती है? हाई टेम्परेचर से लो टेम्परेचर की तरफ। इसके यूनिट होते हैं केल्विन, सेल्सियस, फ़ारेनहाइट, और इसमें जो केल्विन है ये इसका एसआई यूनिट है, जबकि हीट का यूनिट होता है जाउल, कैलोरीज या अर्ज। तो इसका जो जाउल यूनिट है वो आपके पास बेटा क्या है? एसआई यूनिट है। तो ये इसका क्या है बेटा? एसआई यूनिट। याद रखें temperature can not flow but heat can flow. Temperature जो है ये मेजर करता है ट्रांसलेशनल काइनेटिक एनर्जी को, किसकी? मॉलिक्यूल्स की, क्योंकि गैस की बात करें यहां पे। हीट जो है ये टोटल काइनेटिक एनर्जी को डिस्कस करता है। क्लियर? तो ये है टेम्परेचर और हीट के दरमियान में बेसिक डिफरेंस। उसके बाद हम बात करेंगे kinetic theory of gases, जो कि आपके चैप्टर नंबर 11 का पहला टॉपिक भी है, जिसको, जिसके अंदर डिफरेंट रूल्स लिखे हैं फॉर आइडियल गैस, कि आइडियल गैस किस तरह की होती है। सबसे पहली बात याद रखनी है कि आइडियल गैस जो है ये आपके पास कंसिस्ट होती है रिजिड माइक्रोस्कोपिक बॉल्स पे, मतलब ये छोटी छोटी बॉल्स जो कि काफी रिजिड होती हैं उन पर मुश्तमिल होती है। उसके बाद कि अगर आपके पास कोई फाइनाइट वॉल्यूम है जिसका वॉल्यूम आपको पता है, लेट्स सपोज कि ये आपके पास एक जार है, इसके अंदर गैस के मॉलिक्यूल्स हैं, तो कितने मॉलिक्यूल्स होंगे? तो याद रखिएगा फाइनाइट वॉल्यूम में आपके पास लार्ज नंबर ऑफ मॉलिक्यूल्स आ सकते हैं। आप ऐसे भी कह सकते हैं कि इनफाइनाइट नंबर ऑफ मॉलिक्यूल्स आ सकते हैं। याद रखें गैस के मॉलिक्यूल्स में आइडियल केस में उनके दरमियान में कोई फोर्स ऑफ अट्रैक्शन रिपल्शन नहीं होती। इसका मतलब क्या है कि अगर लेट्स सपोज ये गैस का मॉलिक्यूल है, ये मूव कर रहा है, ये गैस का मॉलिक्यूल है, यहां से मूव कर रहे हैं, अगर ये आपस में करीब से गुजर भी जाएंगे तो इनके दरमियान में कोई फोर्स ऑफ अट्रैक्शन या रिपल्शन नहीं होगी जैसा कि सॉलिड्स में होती है। क्लियर? उसके बाद जो गैस है इसके जो मोशन है वो कौन सी होती है? परफेक्टली इलास्टिक कोलिजन होती है। वो कोलिजन भी कौन सी होती है? इसकी कोलिजन होती है बेटा आपके पास हेड ऑन कोलिजन, इस तरह से कि ये आपस में हेड ऑन कोलिजन करेंगे। क्लियर? उसके बाद ये आपके पास मैंने कहा कि फोर्स ऑफ अट्रैक्शन रिपल्शन नहीं होती, तो अगर होगी तो कब होगी, एक क्वेश्चन है यहाँ पे। तो याद रखिएगा ये एक्सर्ट करते हैं फोर्स को कब? जब ये कोलाइड करते हैं। अगर करीब से गुजर जाएंगे तब ये कोलिजन, जब तब ये अट्रैक्शन या रिपल्शन की फोर्स नहीं लगाएंगे, लेकिन जब आपके पास मॉलिक्यूल्स आपस में कोलाइड करेंगे सिर्फ उसी टाइम पे गैस के मॉलिक्यूल फोर्स एक्सर्ट करेंगे। उसके बाद separation between molecules always greater than size of molecule, कि दो मॉलिक्यूल्स हैं इनके दरमियान जो डिस्टेंस होता है वो साइज के लिहाज से क्या होता है, ज्यादा होता है। तो ये लिखा मैंने कि सेपरेशन जो है वो साइज से क्या है बेटा, ग्रेटर है। उसके बाद molecules of gas only perform translational motion, ये कर सकते हैं सिर्फ ट्रांसलेशनल मोशन परफॉर्म करते हैं। तो ये बात आपने बेटा याद रखनी है। ये कुछ पॉइंट्स हैं kinetic theory of gases के जो यहां पे आपने डिस्कस करने हैं। नेक्स्ट टॉपिक है आपका प्रेशर ऑफ गैस।